श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि नवरात्रि का बहुत ही प्यारा सा महीना चल रहा है और आ गया है नवरात्रि का वो दिन जिस दिन हमें भूल कर भी शिवलिंग के ऊपर जल नहीं चढ़ाना चाहिए। बहुत स्पेशल सा, बहुत ही प्यारा सा ये उपाय है, तो करने की कोशिश करिएगा। बहुत दिनों से परेशान हो अपनी किसी भी मनोकामना को लेके, किसी भी इच्छा को लेके, तो ये वीडियो आपके लिए। बस तरीका थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा कि हमें कहाँ पे चढ़ाना है, क्यों नहीं चढ़ाना चाहिए, इन सभी की बात करेंगे, जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा, ठीक है ना। आसान सा प्यारा सा उपाय है, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। स्क्रीन पे आप सभी को दिख रहा होगा तांबे का लोटा, ठीक है ना। सबसे पहला काम करेंगे, तांबे के लोटे में आपको जल भरना है ना। आप कहोगे भैया जल तो हमें चढ़ाना नहीं है, फिर हम जल क्यों भरेंगे? तरीका बताता हूं। जल भर लिया, जल के अंदर आपको क्या करना है, थोड़ा सा अनाज का दाना डालोगे। अनाज के दाने में गेहूं हो गेहूं डाल दो, मक्का है, बाजरा है, मूंग है, कुछ भी आपके घर में हो जो आसानी से मिल जाए उसको डाल देना, ठीक है ना। फिर आप इस कलश को उठा लेना और आप पहुंच जाना सीधा महादेव के शिवलिंग के पास में। अब जल तो नहीं चढ़ाना, फिर पहुंचेंगे क्यों? तरीका समझो। फेस रखिएगा उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन। मैंने आपको बता रखा है महादेव का पूरा परिवार शिवलिंग के ऊपर ही विराजमान है, समझाया है मैंने आपको ना। दो स्थान शिवलिंग पे ऐसे होते हैं जो महादेव को बहुत प्रिय हैं। सबसे पहला स्थान महादेव को प्रिय होता है वो है माता अशोक सुंदरी का स्थान, जो कि भोले शंकर की सबसे प्रिय पुत्री, सबसे छोटी पुत्री है। समझ में आया आपको। दूसरा, ये जो स्थान आपको दिखता है शिवलिंग के जगह पे, ये होता है माता का हस्त कमल, जिसे हम लोग प्यार से कटी भाग भी बोलते हैं। आपको क्या करना है, जितना भी जल आपके कलश में बचा हुआ है, ठीक है ना, सबसे पहले आपको थोड़ा सा जल समर्पित करना है। कहां पे? माता अशोक सुंदरी के स्थान पे। देखो, जब जल चढ़ाओगे तो आ, जब थोड़ा सा जल चढ़ाना तो एक ही बार मत चढ़ाना, थोड़ा थोड़ा करके तीन बार में जल समर्पित करोगे। कहां पे? माता अशोक सुंदरी के स्थान पे। जितना भी अब बचा हुआ जल आपके कलश में है, उस कलश का जल माता के हस्त कमल पे चार बार में चढ़ाएंगे। कितनी बार में चढ़ाओगे? चार बार में आपको समर्पित करना है। यकीन मान लीजिए इस उपाय को अगर आपने नवरात्रि के दिनों में किसी भी दिन करके देख लिया, चाहे वो छठवां दिन हो, सातवां दिन हो, आठवां हो, नौवां हो, कोई सा भी दिन पे करके देख लिया, तो आपकी जो मनोकामना होगी, जो विशेष होगी, वो पूरी होगी। एक चीज मैं आपको बताना भूल गया, जैसे मान लीजिए कि आप जब जल को समर्पित कर रहे हो, चढ़ा रहे हो, तो आपको यहाँ पे नाम किसका बोलना है, सबसे बड़ी बात यही होती है, ध्यान रखिएगा। जो नाम आपको बोलना है वो नाम होगा चंपेश्वर महादेव। कौन से महादेव? चंपेश्वर महादेव। एक चीज और समझा दूं, जैसे अब आपने यहाँ पे तीन बार जल चढ़ाया, आपने यहाँ पे कितनी बार जल चढ़ाया? चार बार। अब कहोगे भैया उपाय तो हमने कर लिया, तो उपाय करने के बाद भी क्या महादेव के शिवलिंग के ऊपर जल नहीं चढ़ाना? तो इसका जवाब है नहीं। आप यहाँ पे जल चढ़ा के यहाँ पे जल चढ़ा दो, उसके बाद में दूसरा लोटा भर कर के आओ, फिर महादेव के शिवलिंग के ऊपर चढ़ा सकते हो, कोई इशू नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। बट जो उपाय हम बता रहे हैं उस उपाय में महादेव के शिवलिंग के ऊपर जल नहीं चढ़ाना है ना, इस चीज का ध्यान रखिएगा। तो पहला उपाय समझ में आ गया है। आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ, और ये जो दूसरा उपाय है ये होगा रोग मुक्ति को लेकर ना।
जैसे मान लीजिए घर में आपके शुगर है, किसी को बी पी की प्रॉब्लम है, सर दर्द होता है, कमर दर्द होता है, घुटनों में दर्द होता है, मतलब बीमारी पीछा ही नहीं छोड़ रही है, बहुत डॉक्टर को दिखा लिया, बहुत इलाज करा लिए, फिर भी नहीं हो रही है, तो आप इस उपाय को करेंगे। इसके लिए आपको लेना होगा शमी के पत्ते। कितने पत्ते लोगे? मात्र शमी का आपको दो पत्ता लेना, ठीक है ना। मेरे जितने भाई बहन इस वीडियो को देख रहे हो, अगर आपको शमी का पत्ता नहीं मिलता तो आप चावल के दो दाने भी ले सकते हो, ठीक है ना। इतना ले लिया। साथ ही साथ आपको जरूरत पड़ेगी इस तरीके से बेलपत्र की। ध्यान रखिएगा, जब बेलपत्र हमें लेना होगा तो एक ही बेलपत्र लेनी है, बहुत ही प्यारी सी सुंदर सी। बेलपत्र में तीन पत्तियां होती हैं, आपको पता है। नीचे की जो दोनों छोटी पत्तियां आपको दिख रही हैं उस पर आपको ज्यादा मात्रा में लगाना है क्या? लाल चंदन। देखो जैसे मैं लगा रहा हूं ना, आपको भी इसी तरीके से लाल चंदन लगाना है ज्यादा मात्रा में। लगाने के बाद में आपको मैंने दिखाया है शमी का पत्ता। इसी लाल चंदन के ऊपर शमी के पत्ते को या फिर चावल के दाने को एक एक करके दोनों पत्तों पे चढ़ा देंगे, मतलब चिपका देंगे। और फिर आप इस बेलपत्र को उठाना और उठा के बाद पहुंच जाना सीधा महादेव के शिवलिंग के पास में। देखो जल हमें अभी भी नहीं चढ़ाना, वहां पर पहुंच गए, जैसी भी पूजन अर्चना आपको करनी है, जो कुछ भी चढ़ाना वगैरह है चढ़ा दो। फिर चाहे तो आपको माता अशोक सुंदरी के स्थान पे या फिर महादेव के शिवलिंग के ऊपर जो आपने लगा बेलपत्र लिया है, जिस पर लाल चंदन लगाया है और उस पर आपने शमी के पत्ते को चिपकाया है, वो जब माता अशोक सुंदरी के स्थान पे रखोगे तो डंडी हो जाएगी बाहर की तरफ और पत्ती हो जाएगी महादेव की तरफ। यह उपाय करेंगे किसके नाम से? सबसे बड़ी बात यही होती है, बजरंग बली के छोटे भाई का नाम क्या है? गतिमान। फिर से बोल रहा हूं, क्या नाम है? गतिमान। तो यह उपाय गतिमान भगवान के नाम से अगर आपने कर लिया तो आपके घर में कभी भी कोई भी व्यक्ति बीमार नहीं पड़ सकता। हमेशा आपकी पूरी फैमिली में सभी लोग स्वस्थ और निरोगी ज़रूर रहेंगे, है ना। इजी सा आसान सा उपाय है। चाहे तो आप इस उपाय को सुबह कर लो, शाम को कर सकते हो, किसी भी दिन कर लो, कोई इशू नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं इस तीसरे उपाय की तरफ जो कि हमें करना चाहिए रुद्राक्ष के साथ में। और ये जो रुद्राक्ष का अगर आपने उपाय कर लिया तो आपके घर में अगर कोई भी व्यक्ति बहुत चिंता में रहता है, मतलब बहुत टेंशन में है, बहुत डिप्रेशन में जा रहा है, उसका कोई भी काम नहीं बन रहा, रोग से परेशान है, घर में धन संपदा नहीं है, मतलब कोई भी ऐसी प्रॉब्लम है, तो आपको मात्र एक रुद्राक्ष से उपाय करना है। लेकिन क्या फायदे हैं, कैसे करना, वो तब बताऊंगा जब आप सभी लोग कर देंगे वीडियो को लाइक। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, करिएगा चैनल को सब्सक्राइब, ठीक है ना। देखो सबसे पहला काम क्या करना है, आपको लेना होगा एक रुद्राक्ष, इससे ज्यादा नहीं लेना है। आप वो रुद्राक्ष कोई सा भी ले लो, कोई सा भी ले सकते हो। जैसे मैं आपको थोड़ा सा दस सेकंड सिर्फ आपका टाइम में लूंगा, बता देता हूं रुद्राक्ष की वैल्यू क्या है। अगर आपके पास में सात मुखी रुद्राक्ष है तो ये धन संपदा का है। अगर आपके पास में नौ मुखी रुद्राक्ष है तो ये आपके बच्चों के लिए होता है, पति के लिए होता है, किसी भी इंसान को सही दिशा में लाने के लिए होता है। बाकी जो पांच मुखी रुद्राक्ष होता है वो बीमारी के लिए होता है, कोई सा भी है। अगर आपके पास में रुद्राक्ष नहीं है असली तो मुझे मैसेज करिएगा nine double zero five six four three three four five, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। मैं आपके घर तक रुद्राक्ष भेजूंगा, वो भी फ्री डिलीवरी के साथ में। और अगर आप सात मुखी नौ मुखी रुद्राक्ष लेते हो मुझसे तो मैं इसके साथ आपको पांच मुखी रुद्राक्ष फ्री दूंगा, प्लस कमल गट्टे की माला मैं आपको फ्री में दूंगा, और हो सकता है मैं आपको स्टिकर भी गुरु जी का श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का फ्री में दे दूं, ठीक। तो एक रुद्राक्ष लीजिएगा, साथ ही साथ एक आपको इस तरीके से क्या लेना होगा, कोई सा भी बर्तन ले लो, कोई सा भी पात्र ले लो, और उस पात्र में क्या करना है, उस रुद्राक्ष को डाल देना, ठीक है ना। रुद्राक्ष को डालने के बाद में आपके पास में होना चाहिए लौंग। क्या लेना चाहिए? लौंग। कितने? पांच लौंग, ठीक है ना। इस कलश को आधे घंटे यानी कि तीस मिनट तक आपको डाल करके ऐसे का ऐसा छोड़ दो, ठीक है ना। तीस मिनट हो जाने के बाद में इस कलश को उठाना, आपके घर में जहां पे भी बजरंग बली की फोटो हो, मूर्ति हो, प्रतिमा हो, उन्हीं के पास लेके जाएंगे और उसको रख देंगे, ठीक है ना। रखने के बाद में आपको बजरंग बली से यह विनती करनी है, हे बजरंग बली, हमारे घर में ये समस्या है, ये प्रॉब्लम है, ये ऐसी दिक्कतें हैं, जो भी प्रॉब्लम्स है, अपनी बातें कहना। फिर आप इस कलश को वहां से उठाना, रुद्राक्ष को निकाल के घर में रख देना, जो लौंग होगा उसको निकाल के किसी पेड़ के नीचे डाल देना, और इस कलश का जो जल होगा, जो व्यक्ति घर में आपके परेशान चल रहा है उस इंसान को थोड़ा थोड़ा करके आपको पिलाना होगा। तीन दिन लगातार पिला के देख लीजिए, उसकी जो खराब आदतें होंगी वो सुधर जाएंगी। और अगर वो इंसान बहुत क्रोध कर रहा, बहुत गुस्सा कर, मतलब कहने का मेरा मतलब ये है कि अगर आपके घर में बहुत प्रॉब्लम चल रही है, इस उपाय को जरूर करेंगे, ठीक है ना। तीन उपाय समझ में आ गए हैं। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के हम लोग सबसे आखिरी और बहुत ही छोटे से उपाय की, जो कि आपको शहद से करना है, कहीं बाहर मत जाना। इस उपाय को आप अपने घर पे कर सकते हैं। सबसे पहले तो समझ लेते हैं इस उपाय के बेनिफिट क्या है, फायदे क्या हैं। जैसे मान लीजिए कि आपके घर का कोई भी बच्चा है या फिर आपके घर का कोई भी ऐसा इंसान है जो आपकी बातों को नहीं मानता, दुनिया लोगों की बातें मान लेगा बट वो आपकी बात नहीं मानता है, तो शहद से करेंगे उपाय, ठीक है ना। बस आपको एक चम्मच के आसपास शहद लेना, एक तांबे का लोटा लीजिएगा, उसके अंदर जल भरिएगा और फिर इस जल के अंदर डाल देंगे क्या, आपको डालना है अनाज का कोई भी दाना, थोड़ा सा डाल देंगे, बाकी शहद को साथ साथ में लेना ही है। इन सभी चीजों को लेके पहुंच जाना महादेव के शिवलिंग के पास में। देखो तरीका समझेंगे, जो शहद आपके पास में है ना, उस शहद को, जितना भी शहद है उस शहद को पांच बार में महादेव के शिवलिंग के ऊपर चढ़ाएंगे, ठीक है ना। जब चढ़ा रहे हो तो आपको चंपेश्वर महादेव का ध्यान करना। कौन से महादेव? चंपेश्वर महादेव का ध्यान करते हुए शहद को समर्पित करेंगे। जो शहद महादेव के शिवलिंग के ऊपर चढ़ाया आपने, सबसे पहले अपने हाथों से उस शहद का लेपन करेंगे। जब आप लेपन कर चुके हैं, जो जिस तीन उंगली से हम सभी को क्या बनाना चाहिए, त्रिपुंड, उसी तीन उंगली का इस्तेमाल करते हुए आपको क्या लिखना होगा, राम लिखना है, कुछ और नहीं, बस आपको उन्हीं तीन उंगलियों से इसी शहद से घुमाते घुमाते राम लिख करके और एक लोटा जल चढ़ा देना। जो भी आपके घर की प्रॉब्लम्स होंगी, समस्याएं होंगी उनका निवारण नहीं हो पा रहा, उसकी सारी समस्या खत्म जरूर होगी। तो मैंने कोशिश की आप सभी को अच्छा समझाने की। बाकी अगर आपको कुछ चाहिए मुझसे तो मुझे मैसेज आप कर सकते हैं nine double zero five six four three three four five. ये ऑफर सिर्फ नवरात्रि तक है। अगर नवरात्रि के बाद मुझे आप मैसेज करते हो तो फिर ये ऑफर का लाभ नहीं उठा पाओगे। कमल गट्टा फिर आपको फ्री में नहीं मिलेगी, पांच मुखी रुद्राक्ष आपको फ्री में नहीं मिलेगा, लेकिन ये फ्री के ऑफर के लिए आपको सात मुखी रुद्राक्ष लेना पड़ेगा या फिर नौ मुखी रुद्राक्ष, ठीक है ना। तो कुछ पूछना है नीचे कमेंट सेक्शन में, और जितने भी भाई बहन आवाज पहली बार सुन रहे हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।